मेरे पास four chocolates है ठीक है और मेरे पास eight क्या है टॉफीज है ठीक है अब मुझे ये चॉकलेट तो टॉफीज ऐसे distribute करनी है कि हर एक को equal number of chocolate मिले equal number of toffees मिले कितने लोगों में मैं ये distribute करना हूँ HTF क्या होता है हाइएस्ट कॉमन थाक्षिण हेलो स्टूदें वेल्कम बाक तो मैं चानल मिस्स शिक्षावली अगर मेरे वीडियो को फर्स तैम देखें प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चानल को सब्स्क्राइब कीजिए आज का हमारे टॉपिक है क्लास 5, Faktors in Multiple part 4 तो आएज शुरू करते है हमारा आज का विडियो आज है Faktors in Multiples का Part 4 Part 1 में में आपको factors के बारे में बताय था उसकी properties Multiples उसकी properties Part 2 में में मैं आपको क्या बताय था? Divisibility test Part 3 में Prime Factorization आज हम पढ़ेंगे HCF, HCF क्या होता है, highest common factor, सबसे बड़ा common मतलब जो common है, ठीक है, और factor, factor मैंने क्या बताया है, एसा divisor जो किसी भी number को completely divide करें, completely मतलब remainder क्या है, zero, ठीक है, चालिए, उससे पहले एक मेरे question का, छोटे से question का answer दे दीजे, मेरे पास four chocolates हैं, ठीक है, और मेरे पास eight क्या है, toffees हैं, ठीक है, अब मुझे ये chocolates और toffees ऐसे distribute करनी है कि हर एक को equal number of chocolate मिले, equal number of toffees मिले, कितने लोगों में मैं ये distribute कर पाऊँगी, मतलब एक बंदे को, जितने भी बंदों को मैं distribute कर पाऊँगी, हर एक को equal chocolate मिलने चाहिए, equal toffees, ठीक है, कितने लोगों को मैं दे पाऊँगी, बताए, येस, आपने ठीक बताया, मैं four लोगों को दे पाऊँगी, कैसे दे पाऊँगी, एक एक chocolate दे दूँगी, और दो-दो toffees दे दूँगी, ठीक है, तो ये जो four हुआ, ये क्या है, highest common factor, कैसे पता चला, देखो, फोर के क्या-क्या factor है, फोर के क्या-क्या factor होंगे, one हो गया, one four को completely divide करता है, one fours are four, two twos are four, and four ones are four, ठीक है, one के factor क्या होए, one two four, eight के क्या होंगे, one, one completely divide कर रहा है, two fours are eight, four twos are eight, and eight ones are eight, ठीक है, अब common factor क्या-क्या है, यह common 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 है, 8 नहीं है, तो 8 common नहीं है, अब common के बाद में हमें क्या देखना, highest common, सबसे बड़ा common कौन सा हुआ, यह तो सबसे चोटा common हो गया, यह हुआ सबसे बड़ा common factor, तो highest common factor क्या हो गया, 4. I hope आप समझ गए कि Highest Common Factor कैसे निकालते हैं पहले Common Factor देखते हैं फिर उसके बाद जो सबसे बड़ा हो Highest हो वो होता है Highest Common Factor I hope आपको Highest Common Factor का Concept समझ में आ गया अब मैं आपको दो मेथड से बताऊंगी Prime Factorization and Long Division चालिए देखते हैं HCF by Prime Factorization Method Now is the HCF by Prime Factorization Method Prime Factorization मैंने आपको Part 3 में पढ़ाया है कैसे निकालते हैं यहाँ भी मैं बताऊंगी Detail में देखना है With Live Example तो आप वाव वीडियो वाच कर लेगेजा तिक्या सरीस का 3rd वीडियो है Now HCF by Prime Factorization Find the HCF of 24 and 32 24 and 32 का HCF निकालेंगे पहले आप क्या करेंगे 24 के Prime Factor कीजिए Prime Factor मतलब पहले देखो 24 सबसे छोटे किस Prime Number से डिवाइड हो रहा है क्या 2 से completely डिवाइड हो रहा है Yes 2 1s आ 2s आ ठीक है 2 6s आ 12 2 3s आ 6 आप 3 2 से डिवाइड नहीं होगा 3 किस से होगा Next Prime Number क्या है 3 3 3 से डिवाइड हो जाएगा Factors Prime Factors होगे 24 के 24 के Prime Factors लिग दो क्या है 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 3 चीक्या आप Similarly आप 32 के कर लिजे क्या 32 सबसे छोटा Prime Number जो की 2 है उससे डिवाइड होता है Yes Divisibility में बताया है अगर Number का Last Digit मतलब Unit Digit अगर Divisible by 2 है तो पूरा Number Divisible हो जाएगा देखिए 2 1s आ 2 2 6s आ 12 हो गया 16 भी होता है 2 8s आ 16 2 4s आ 8 2 2s आ 4 2 1s आ 2 ठीक है 32 के फैक्टर आ गए क्या है 32 के फैक्टर देखो 2 2 2 2 2 2 5 तेमस 2 1 2 3 4 5 अब आपको क्या देखना है Common Factors Common क्या क्या है ऐसे बना लिना देखो ऐसे बना लिना कभी गलती नहीं होगी एक ये Common pair आ गया मतलब 2 ठीक है तो Highest Common Factor क्या हुआ ये कौल सा Common Factor है 2 फिर क्या है 2 फिर क्या है 2 ये Common नहीं है रेको 3 यहां पर है पर यहां नहीं है 2 यहां पर है पर यहां नहीं है ठीक है तो 2 multiplied by 2 multiplied by 2 क्या आ गया Highest Common Factor 8 तो इन दोनों का Highest Common Factor क्या आया 8 आयएवप आप समझ गए पहले प्राम फैक्टर्स करेंगे प्राम फैक्टर्स करेंगे कॉमण पैर्स कीमेगे कॉम मुंक्ट जेखेंगे कॉमण क्या है जो भी कॉमन यहारे उसका नंबर ले इस टू टूंसियों गूबड़ onboard between f 6ᵉD 1000 के थिल्ध ठीक जिह ना उसी 36 48 63 numbers का निकालना है कोई प्रॉब्लम नहीं है सेम करना है तीनों का अलग-अलग प्राइम फैक्टर कीजिए ठीक है पहले 36 के करते है 36 टू से डिवाइड होगा हो जाएगा क्योंकि 6 एवन नमबर है ठीक है किस से होगा 9 नेक्स प्राइम नूमबर क्या है टू के बाद 3 3 से हो जाएगा 3 3s आ 9 देखो 36 के क्या फैक्टर आ गए 2 2 3 3 तुरंत आप लिख लिया करिए ठीक है अब देखते है 48 48 टू से डिवाइड हो जाएगा क्योंकि 8 है की वो नमबर है 2 2s आ 4s आ 2 1s आ 2s आ 2 6s आ 12 2 3s आ 3 नहीं होगा 2 से 3 3 से होगा इसके भी कॉमन फैक्टर आप लिख लिजे क्या है अब 2 2 2 2 2 3 ठीक है देखो 4 बर 2 और 3 चार बर 2 और 3 ठीक है अब 60 करते है 62 से डिवाइड हो जाएगा it's an even number 2 3s आ 0 2 1s आ 5s आ 15 नहीं होगा 2 से डिवाइड किस से होगा 3 से exactly 3 5s आ 15 अब 5 किस से होगा 2 से भी नहीं होगा 3 से भी नहीं होगा 5 है next प्राइम नूमबर 5 से होगा now 60 का क्या आ गया 2 2 3 & 5 अब देखिए अब आपको क्या देखना है तीनों में common कैसे देखेंगे देखो pair बना ले ना ऐसे pair बना लोगे कभी गलती नहीं होगी एक ये common आ गया ठीक है फिर एक ये common आ गया ठीक है आप देखो 3 यहाँ पर है 3 यहाँ पर भी है 3 यहाँ पर भी है 3 यहाँ पर भी है ठीक है एक 3 का भी common pair आ गया Now, अब 3 यहाँ पर है यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, कोई बात नहीं 2 यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, कोई बात नहीं 5 यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, कोई बात नहीं क्या आ गया HCF HCF देखो, इस वाले pair का 2, फिर इस वाले pair का 2, फिर इस वाले pair का 3 वाला pair है 3, 2 2s are 4, 4 3s are 12, HCF क्या आ गया, 12 I hope अब आप समझ गए हैं कि prime factorization से कैसे करना है, पहले अलग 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 prime factors कीजिए, pairs बनाइए, multiply करके HCF find out कर लेजिए बहुत असान है, practice करिएगा, बहुत easily आजाएगा, कोई problem हो, comment कीजिएगा चलिए आप देखते हैं, long division से कैसे करते हैं, HCF find out Now see, HCF by long division method, long division method से HCF find out करना है, आपको 2 numbers का पहले मैं बताती हूँ कैसे करते हैं फिर 3 का भी देखेंगे, जो भी आपका smallest number है, वो क्या हो जाएगा, diviser हो जाएगा और जो भी आपका greatest number है, वो dividend हो जाएगा, आप इनको divide करेंगे, simple जैसे divide करते हैं ठीक है, आप देखिए, 165, पहले 3 digits जो है, इस पहले 3 digits नहीं हो पाएंगे, क्यों? क्योंकि वो इससे less है, तो आपको 4 digits देखने पड़ेगी 847 तूजा क्या होता है, 7 तूजा 14, 4 तूजा 8, 9, 16, 1, 6, 9, 4 जो है, इससे बड़ा है, तो तूजा नहीं जा सकता 847 वनजा 847, माइनस करेंगे, 10 में से 7 माइनस किया, 3 आया, 5, फिर ये 4 में से 4 गया, 0, 16 में से 8 गया, 8, ठीक है, अब क्या करेंगे ये, तो आपका रिमेंडर आ गया, आप जो ये डिवाइजर था, ये क्या बन जाएगा, डिविडेंड बन जाएगा, समझ गया, ये जो डिवाइजर था, ये क्या बन जाएगा, डिविडेंड बन जाएगा, 847, 803 की टेबल में 847 कहा पर आएगा, वनजा, 803, ठीक है, आ अब क्या हो जाएगा यह तो डिवाइजर हो गया डिवेडेंट क्या हो जाएगा 7 में से 4 गया, 3, 3, 6, 3, चीक है, अब 44 की टेबल में, 3, 6, 3 कहां पर आएगा, देखो जरा, 44 5 जा आएगा, 44 6 जा आएगा, 44 7 जा कहां पर आएगा, 44 7 जा देखते हैं, 7 4 जा 28, 7 4 जा 28, 9 30, एक बार और करके देखते हैं, 44 8 जा क्या आएगा, 8 4 जा 32, 8 4 जा 32, 33, 34, 35, येस, 44 8 जा क्या आएगा, 3, 52, माइनस कीजे, 1, 1, 11 आ गया, देखो ये मैं यहाँ पर कर रही हूं कहरी, 11 आ गया, अब ये क्या था, ये क्या बन जाएगा आपका नेक्स डिवाइजर, 44, 4 जा 44, माइनस 0, देखो, कब तक डिवाइड करना है, कब तक डिवीडेंट चेंज होगा, जब तक हमें रिमेंडर में 0 ना मिल जाए, अब आपका जो ये लास्ट डिवाइजर है, लास्ट जो आपका डिवाइजर बचता है, लास्ट हमने क्या डिवाइजर था हमारा, 11, यही हमारा HCF होता है, हमारा HCF क्या आएगा, जो लास्ट डिवाइजर होगा, लास्ट डिवाइजर क्या है, 11, ठीक है, समझ गए आप, समझ गए होंगे पहले क्या करेंगे smallest number divisor and greatest number dividend divide करते चले जाओ फिर जो ये remainder आया ये क्या बन जाएगा divisor और ये क्या हो जाएगा जो पहले divisor था dividend फिर remainder divisor और जो divisor था वो dividend ठीक है ऐसे करके जो last divisor आएगा वो क्या होता है हमारा HCF चालिए अब एक 3 digit का देखते हैं और clear होगा now see this HCF of this this and this by long division आप कहेंगे मैं अब कैसे divide करें 2 digit में एक divisor हो गया था एक dividend अब क्या होगा कोई बात नहीं आप पहले की 2 digit ले लेंगे इसमें जो smallest होगा वो क्या हो जाएगा divisor और जो greatest होगा वो dividend हो गया ठीक है अब आप divide करना start कर दीजे 8 1s आ 8 9 1s आ 8 9 1s आ minus कीजे 4 11 में से 3 गया 11 में से 9 गया sorry 2 and 11 में से 8 गया 3 3 24 आ गया ठीक है now आप ये क्या हो जाएगा अब आपका divisor और dividend क्या हो जाएगा ये 8 91 ठीक है अब 3 24 3 आ देखिए करके 3 3 आ ये जादा हो जाएगा 2 आ 4 2 आ 8 2 2 आ 4 3 2 आ 6 ठीक है 2 2 आ गया 648 minus कीजे 11 में से 8 गया 3 फिर 8 में से 4 गया 4 फिर 6 में 8 में से 6 गया 2 243 ये आपका क्या बन गया divisor dividend क्या हो जाएगा 3 24 3 24 ये जाएगा 1 आ 243 minus कीजे 1 12 में से 4 गया 81 ठीक है इतना clear है अब देखिए अब ये क्या हो जाएगा divisor ये क्या हो जाएगा dividend 243 ठीक है 81 की टेबल में 24 नहीं आता है तो हम 3 ओ डिजिट देखिए 81 2 आ देखिए जरा 243 हमें मिल गया 81 3 जा 243 0 आ गया ठीक है 0 आ गया लेकिन अभी खेल खतम नहीं हुआ क्यों क्योंकि तो अभी हमने दो ही डिजिट का तो निकाला है 81 जो यह आपका last divisor आया अब क्या करेंगे अब इस 81 से यह जो हमारा third number बचा था इसको divide करेंगे 1377 I hope आप समझ करें ठीक है अब यह 137 क्या 81 के टेबल में आ पाएगा Yes 81 81 जा 137 माइनस कीज़े जरा यह आगया आपका 6 आप 13 में से 8 गया 5 फिर यह 7 कॉपी कीज़े अब देखिए 81 7 जा क्या होगा 7 जा 7 7 जा 56 81 7 जा 5 6 7 माइनस किया 0 अब हमारा हो चुगा पहले हमने यह दो numbers लिये फिर जो last divisor आया था उससे हमने 3rd number को divide किया अब हमें finally 0 मिल गया और last divisor हमारा क्या था 81 तो HCF क्या होगा 81 आप समझ गयोंगे simple division है लेकिन HCF क्या आएगा जो last divisor होगा हमारा is a clear practice कीज़ेगा बहुत अच्छे से आजाएगा simple divide करते रहिए last divisor HCF होगा चलिए देखते हैं अच्का माठ पक्त so today's math fact is Pai day is on 14th March of every year why because Pai की क्या वैल्य होती है 3.14 14 is from here and March is this third month this is month and this is date 14th March of every year is celebrated as Pai day isn't it interesting so in this I have told you the unique concept of HCF and the math fact keep watching my series for such new informative video buh-bye happy learning thank you for watching my video please like, comment and subscribe my channel and also press the bell icon for the notification buh-bye happy learning